नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel B S A tricky classes में। दोस्तों आज की इस क्लास में हम लोग यहाँ पर S S C C H S L और सी जी एल आप दोनों के लिए इंग्लिश के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हर रोज़ शाम छः बजे आप लोग का इंग्लिश का डेली पेपर सॉल्व करवाया जाता है। और बेसिकली आज हम लोग जो पेपर पढ़ने वाले हैं वो है हमारा अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार सोलह का है, शिफ्ट वन का पेपर, जो कि आपको पूरा सॉल्व करवाया जाएगा। ये इंग्लिश की क्लास उन लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो लोग यू पी बोर्ड से बिलोंग करते हैं, जो कि इससे रिलेटेड हैं, संबंधित हैं, ओके, क्योंकि कहीं ना कहीं उनको इंग्लिश में बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो अब आपको इंग्लिश में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, इसके लिए मैं डेली आपको हर एक क्वेश्चन में हर एक क्वेश्चन का concept, rule, word by word आपको समझाऊंगा कि कैसे ही देखते ही क्वेश्चन का आप लोग का आंसर आता है। ये हर एक चीज़ आपको सिखाई जाएगी। तो बिल्कुल अगर आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम आती है, अगर आप लोग भी चाहते हैं कि इंग्लिश में आपकी कमांड बन जाए, इंग्लिश की वजह से मेरिट में आप लोग पीछे ना कहीं रह जाएं, अगर आपको भी सबसे आगे निकलना है तो बिल्कुल ये क्लास सिर्फ आप लोगों के लिए बनी है। अगर आप लोग चाहते हैं कि इंग्लिश में आप लोग के पच्चीस आउट ऑफ पच्चीस मार्क्स अगर आप लोग गेन करना चाहते हैं तो इस क्लास को पूरा देखिएगा, जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी इस क्लास को, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा इंग्लिश में आप लोगों को पढ़ना क्या क्या है। सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, जो कि इंग्लिश की जान है, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, ईडियम फ्रेज और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये चार की पॉइंट आप लोग के जो मैंने बताए टॉपिक्स, ये आप लोग को तैयार करने हैं। सेल्फ, जितना सेल्फ पढ़ सकते हो उतना सेल्फ करिएगा, बाकी मैं आप लोग को पढ़ाऊंगा, ये भी बताऊंगा कि किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। In the following question out of the four alternatives choose the word which best express the meaning of the given word. मतलब इसमें आप लोग को सिनोनिम बताना है। आपको एक वर्ड दिया गया copious, C O P I O U S, copious का मतलब क्या होता है? प्रचुर होना, विपुल होना, इन लार्ज अमाउंट, बड़ी मात्रा में होना। तो इसका यहाँ पर सिनोनिम क्या हो जाएगा? वास्ट, आइडेंटिकल, प्लेंटीफुल या फिर मैसी। सभी लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा या फिर डी आएगा। सबसे पहले आप लोग बताइए, उसके बाद मैं आपको समझाता हूँ इसका सही जवाब क्या होगा। तो चलिए पहले मैं आपको बता रहा हूँ कॉपियस के बारे में। कॉपियस का मतलब होता क्या है, मैंने जैसे कि आपको बताया एबंडेंट इन सप्लाई और क्वांटिटी, मतलब लार्ज अमाउंट में होना, रिच, प्लेंटीफुल, एम्पल, एबंडेंट। तो ये सारे जो भी मीनिंग्स मैंने बताए सारे इसके सिनोनिम्स वर्ड्स हैं। बट यहाँ पर आपको दिएगा vast, V A S T, vast का मतलब होता है व्यापक। क्या होता है उसमें यहाँ पर? वास्ट का मतलब होता है व्यापक, विशाल, असंख्य, अतिबृहत। उसके बाद आपको दिया गया आइडेंटिकल, आइडेंटिकल का मतलब होता है समान, ठीक है ना, अभिन्न, वही, एक सा, समरस बोल सकते हैं आप लोग, एक समान बोल सकते हैं, ये चीज़ हो जाएगा समान होना कोई भी चीज़। प्लेंटीफुल की बात करेंगे तो प्रचुर मात्रा में, प्रचुर, प्रभुत्व, बहुत, एग्जिस्टिंग इन और यील्डिंग ग्रेट क्वांटिटीज, एबंडेंट इसका मतलब भी होता है। तो बस आप लोग समझ ही गए होंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका सही जवाब हो जाएगा प्लेंटीफुल। तो कॉपियस का मतलब होता है प्रचुर, तो प्लेंटीफुल का मतलब भी क्या हो जाता है? प्रचुर होना। एबंडेंट इसका सिनोनिम्स एक और होता है जो बहुत बार आपके एग्जाम में आ भी चुका है, एबंडेंट।
अच्छा दोस्तों, मैसी वर्ड दे रखा है, ये भी मैं आपको बताऊं क्योंकि हर एक वर्ड को डिफाइन करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में जितने भी पॉइंट्स है, की पॉइंट, ये आपके प्रिपेयर होने चाहिए। मैसी का मतलब होता है गंदा। क्या होता है हमारे यहाँ पर M E double S Y, spelling भी आती है इसलिए ध्यान रखिएगा। गंदा होना, अप्रिय होना, स्लोपी मैला होना, इस तरीके से। ओके, समझ गया ना। तो कॉपियस का मतलब होता है प्रचुर मात्रा में, विपुल इन इन लार्ज अमाउंट, तो हमारा हो जाएगा प्लेंटीफुल, प्रचुर मात्रा में, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आपको देखिए क्या दिया गया है। In the following question out of the four alternative choose the word which is opposite in meaning to the given word. अब आप लोग को यहाँ पर अपोजिट बताना है। यहाँ पर आपको देखिए क्वेश्चन दिया गया, इसको पढ़िए, चार विकल्प देकर इनको बताइए कि यहाँ से आपका राइट आंसर क्या होगा। पहले आप लोग बताइए, फिर मैं आपको समझाता हूँ किस तरीके से इसका आंसर आएगा। तो जैसा कि आपको वर्ड दिया गया एक्सट्रेनियस, एक्सट्रेनियस का मतलब क्या होता है? मतलब होता है असंगत होना, विषयतर, बहे होना, not directly connected with the particular situation you are in, जिस सिचुएशन में आप लोगों उससे कनेक्ट ना होना डायरेक्टली, या फिर इररेलेवेंट, इसका सबसे सफिशियंट हो जाएगा हमारा अपोजिट। तो हमारा यहाँ से हो जाएगा रिलेवेंट, क्योंकि इसका मतलब होता है इररेलेवेंट, तो जस्ट अपोजिट हो जाएगा रेलेवेंट। रेलेवेंट का मतलब होता है मिलता जुलता होना। ओके दोस्तों, रेलेवेंट का मतलब क्या होता है हमारे यहाँ पर? मिलता जुलता होना, संगत होना, प्रासंगिक होना, क्लोजली कनेक्टेड और appropriate to the matter at hand. तो बिल्कुल बाकी आपको देखें अनयूजुअल, अनयूजुअल मतलब होता है असामान्य, डेस्परेटेड, डेस्परेटेड का मतलब हो जाएगा मायूस होना, और इंट्रूसिव का मतलब होता है दखल देना। दखल समझना आप लोग, बिल्कुल। इंट्रूसिव का मतलब होता है हमारा दखल या फिर बिना अधिकार के प्रवेश करने वाला, हस्तक्षेप करना। फिलहाल अगर आप लोग का आंसर रेलेवेंट आ रहा है तो बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि एक्सट्रेनियस का मतलब मैंने आपको बताया असंगत होता है और रेलेवेंट का मतलब होता है संगत होना, कि ये सब्जेक्ट मेरे लिए बहुत ही रेलेवेंट है। अब देखिए हमारा अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया। Four words are given, out of four on which only one words is spelled correctly, choose the correctly spelled word. आपको चार ऑप्शन दिए गए डिस्क्रिपेंसी, तो आपको करेक्ट स्पेलिंग बतानी है दोस्तों। यहाँ पर आपके एग्जाम में स्पेलिंग भी आएंगी, तो आपको बताना है डिस्क्रिपेंसी। देखिए स्पेलिंग कैसे पहचानेंगे आप लोग, मैं आपको समझाता हूँ इसके बारे में। डिस्क्रिपेंसी का मतलब होता है असंगति, विसंगति या फिर अंतर होना, यानी कि इसका मतलब होता है a difference between two or more things that should be the same. तो जो लोग इंग्लिश मीडियम के हैं उनको समझ में एकदम हिंदी में नहीं आएगा, तो उनको मैं बता रहा हूँ डिस्क्रिपेंसी का मतलब होता है I mean a difference between two or more things that should be the same, और हिंदी में कहते हैं इसको असंगति, विसंगति या फिर अंतर होना। स्पेलिंग के लिए कैसे याद करेंगे आप लोग? Dis, D I S dis, cre, C R E discrepancy, P A N C Y, discrepancy. इस तरीके से पढ़ेंगे तो कभी भी स्पेलिंग में मिस्टेक आपकी नहीं होगी। बिल्कुल बेसिक मेथड से मैं आपको समझा रहा हूँ, जिस तरीके से मैंने तैयार की थी इंग्लिश उसी टाइप से मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। बिल्कुल देखते मैं पहचान लेता हूँ उसका राइट आंसर क्या होगा, ऐसे मैं आपको भी सिखा दूंगा। आप देखिए हमारा अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है, देखिए अब क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन से एटी वन में करना क्या है, in the following question one part of the sentence may have an error. जो आपको क्वेश्चन दिया गया, सेंटेंस एक दिया गया, उस सेंटेंस के किसी ना किसी एक पार्ट में एरर होगी, उसी को find out which part of the sentence has an error, उसी पार्ट को फाइंड आउट करना है जिस पार्ट में एरर है। The number of that part of your answer if the sentence is free from error, अगर सेंटेंस उससे फ्री है then आप लोग क्या करेंगे, सेलेक्ट नो एरर ऑप्शन। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया। देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिया गया the Statesman has the largest circul ठीक है ना circulations of any English dailies. तो यहाँ पर आप लोग सबसे पहले इसका मतलब समझिए और फिर देखिए इसके रूल्स को चेक कीजिए और बताइए सेंटेंस के किस पार्ट में एरर होगी। आइए देखते हैं। देखिए दोस्तों सेंटेंस का मतलब क्या है, the statesman has, statesman एक नाम हो गया इसका पब्लिशर का, तो स्टेटमेंट का किसी भी अन्य अन्य अंग्रेजी दैनिक समाचार पत्रों की तुलना में अधिक प्रसार है। जब दो लोगों के बीच में कंपैरिजन किया जाता है दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि हम लोग बात करें यहाँ पर स्टेटमेंट की और इंग्लिश पेपर की, तो यहाँ पर आपका कौन सी डिग्री आ रही है, सुपरलेटिव आ रही है। बट मैंने आपको पहले भी समझाया था सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ वहाँ करते हैं जहाँ पर हम लोग तुलना कर रहे होते हैं सबसे, सबके बीच में अगर हम लोग खुद की तुलना करेंगे तब तो सुपरलेटिव आ जाएगा, जैसे कि you are the best, आप सबसे अच्छे हो। लेकिन अगर हम किसी व्यक्ति से पर्टिकुलर एक या दो लोगों के बीच में कंपैरिजन करते हैं तब ऐसी कंडीशन में कैटेगरी में हम लोग क्या करते हैं, कंपैरेटिव डिग्री यूज करते हैं। तो हमारा दोस्तों गलती कहां पर हो जाएगी, बी पार्ट में हो जाएगी। और इसका जो करेक्ट सेंटेंस बनेगा बनेगा the Statements has the larger circulation that any other English dailies. तो इसकी जगह पर हमारा दोस्तों क्या हो जाएगा, लार्जेस्ट सर्कुलेशन ऑफ एनी की जगह दोस्तों क्या हो जाएगा, इसकी जगह पर हमारा जो बनेगा वो बनेगा लार्जर, दा दा तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है ना, दा तो आपका लग जाएगा। तो हमारा दोस्तों क्या हो जाएगा, सॉरी दा भी नहीं लगेगा, दा के पहले हमारा क्या लगेगा सीधे लार्जर सर्कुलेशन, ये पूरा ऐसे रहेगा, ऑफ एनी के बाद हमारा अदर और लग जाएगा। तो बस गलती हमारी दे रखी है यहाँ पर दा नहीं लगेगा, इसकी जगह पर लार्जर लग जाएगा, सर्कुलेशन ऑफ एनी अदर, बस ये सेंटेंस हमारा करेक्ट हो गया, ठीक है ना, इतनी बात समझ में आ गई। इसके बाद हमारा देखिए अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया, very important, a period of six year have elapsed since I last saw her. चलिए दोस्तों देखिए सेंटेंस को समझिए, बताइए सेंटेंस की किस पार्ट में एरर है, फर्स्ट पार्ट में है, सेकंड पार्ट में या फिर थर्ड पार्ट में है। देखिए आपको सब्जेक्ट दे रखा a period of six year, छह साल का एक पीरियड है, तो पीरियड तुम्हारा एक ही है, तो सब्जेक्ट हमारा दोस्तों क्या दे रखा है, सब्जेक्ट हमारा जो है सिंगुलर है, तो हेल्पिंग वर्ब भी कैसी आ जाएगी। अगर दोस्तों हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर रहेगा तो हेल्पिंग वर्ब भी हमारी क्या हो जाएगी, सिंगुलर हो जाएगी। तो हमारे यहाँ पर हैव बना के दोस्तों क्या हो जाएगा, इसकी जगह पर हमारा आ जाएगा हैज आ जाएगा, इसकी जगह पर आ जाएगा has elapsed since I last saw her. ये चीज समझ में आ गई।
ओके दोस्तों, आप देखिए हमारा अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया, for several years now, for several years now my newspaper agent has been spelling my name is correctly. चलिए दोस्तों बताइए हमारा इक्यासी क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। देखिए सेंटेंस में आप लोगों के कोई एरर तो नहीं है, कोई रूल देखिए, कोई रूल अगर आपको जो भी समझ में आए उसको चेक कीजिए और बताइए हमारा इसका जो है राइट आंसर क्या हो सकता है। ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा दोस्तों, या फिर आप लोग का नो एरर ऑप्शन आएगा। आराम से सोचिए, समझिए और उसके बाद ही आप लोग जवाब दीजिए, क्योंकि मुझे आप लोग को हर एक कॉन्सेप्ट सिखाना है, जो भी क्वेश्चन आएगा उस क्वेश्चन से रिलेटेड एक एक बात बतानी है। ओके, तो फिलहाल अगर आप लोग का आंसर यहाँ से आ रहा है डी नो एरर, तो आप लोगों ने बिल्कुल सही बताया। हमारे यहाँ से क्या हो जाएगा दोस्तों, नो एरर हमारे यहाँ पर एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि सेंटेंस में कोई भी गलती नहीं दे रखी है। क्योंकि आपको मैं बता दूं, सब्जेक्ट my newspaper agent, ठीक है ना, my newspaper agent दे रखा है, उसके बाद हैज बीन भी आ रहा है, बीन के बाद I N G भी लगी है, सब कुछ सही दे रखा है, तो हमारा नो एरर ऑप्शन आ जाएगा। चलिए आप देखिए हमारा अगला क्वेश्चन आपको क्या करना है, क्वेश्चन नंबर बयासी से लेकर चौरासी में क्या करना है, the sentence given with blank are to be filled with an appropriate words. Fill in the blanks आपके एग्जाम में आएंगे और उसके हिसाब से आप लोग को बताना होगा जो भी आपको ऑप्शन दिए होंगे। देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिया गया, one of the reason the impressionist caused such a scandal was blank their colours were too bright. अब देखिए यहां पर आपको टू लगा हुआ है पहले से ही, तो अब इसको पहचानिए और बताइए हमारे यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा। Because of which, due to, because या फिर ऑफ, क्या होगा इसका राइट आंसर, ये आपको बताना है। देखिए क्वेश्चन को पहले आप लोग समझ जाएंगे ना तो आपको कभी भी ये जो फिल इन the blanks देते हैं ना, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होते हैं। देखिए one of the reasons the impressionist caused such a scandal was blank their colours were too bright. कहने का मतलब यह है प्रभाववादियों ने इस तरह के घोटाले का एक कारण यह बताया कि उनका रंग बहुत उज्जवल था। दैट ठीक ना, their colours were too bright. जब भी रीजन को बताएं, यहाँ पर रीजन है क्योंकि, फॉर the reason that, ऐसी कंडीशन हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ये लगेगा because. तो वन ऑफ the reasons, आप लोगों ने रीजंस देखा ना, तो रीजंस के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, because का यूज करते हैं। रीजन का यहाँ पर मतलब है क्योंकि ये ऐसा इसलिए ऐसा हो जाएगा। ओके, तो हमारे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा because. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपको क्या दिया गया है, she must sometimes blank to run away, has wanted, have wanted, having want या फिर हैज वांट। क्या होगा इसका राइट आंसर, आइए समझते हैं इस बात को। इससे पहले अगर आप लोग को मालूम हो तो आप लोग बता सकते हैं इसका सही जवाब क्या होगा, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फिर फोर्थ।
अब आप लोगों ने देखा यहाँ पर आपको दिया गया सब्जेक्ट सी और आपको यहाँ पर दे रखा है मस्ट। तो दोस्तों चाहे मस्ट हो चाहे मे हो चाहे कुछ भी हो, इनके बाद कभी भी हमारा हैज नहीं लग सकता, ना हैविंग आएगा ना हैज आएगा। तो बचा केवल आपका ऑप्शन भी, तो मस्ट have हो जाएगा, क्योंकि ये इसका स्ट्रक्चर होता है। आपको मैं बता दूं मॉडल वर्ब का सब्जेक्ट हमारा दिया होगा, सब्जेक्ट के बाद हमेशा दोस्तों क्या होगा, अगर मस्ट है तो मस्ट के साथ हमेशा have ही लगेगा, मस्ट have ये साथ में ही आएगा अगर आएगा तो, और इसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाएगी, ओके ना। तो मस्ट समटाइम्स have, लेकिन यहाँ पर टू लगा हुआ तो फर्स्ट फॉर्म आ गई रन अवे। तो अगर आप लोग का यहाँ पर आंसर आ रहा है have wanted, तो बिल्कुल सही हो जाएगा हमारे यहाँ पर have wanted, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ना तो हैविंग होगा और ना ही हैज होगा। समझ में आ गया। तो अगर आप लोग का आंसर यहाँ से आ रहा है ऑप्शन बी तो बिल्कुल सही है। इसके बाद देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, the bank decided, bank ने निर्णय लिया है टू देम, ओके ना दोस्तों, them the money as they were reliable clients. तो चलिए मैं आपको बताता हूँ, हमारा टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। मैंने एक रूल आपको बताया था हमेशा कि टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, इस चीज़ को नोट डाउन कर लीजिएगा। तो दोस्तों टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी lend, L E N D, lend का मतलब होता है उधार देना। तो कोई भी लोन होगा, to give somebody to somebody, something to somebody, किसी चीज़ को कुछ देना, तो ये होता है लैंड, मतलब होता है उधार देना। ओके, तो ये आप लोग की फर्स्ट फॉर्म दे रखी है। तो अगर आप लोग का आंसर आ रहा है लैंड तो बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए हमारा अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया, देखिए क्वेश्चन नंबर पचासी से लेकर सत्तासी में क्या करना है। In each of the questions four alternatives are given for the idiom phrase. आपको यहाँ पर idiom phrase दिए होंगे चारों ऑप्शन में से उसका करेक्ट मीनिंग क्या होगा वो आपको सेलेक्ट करना है। स्मूथ रफल्ड फीदर्स, देखिए अब आपको क्या दिया गया है, स्मूथ रफल्ड फीदर्स। पहले इसका मतलब समझिए, उसके बाद जवाब दीजिए इसका राइट आंसर होगा क्या। देखिए आपका मतलब, इसका मतलब हो जाएगा स्मूथ रफल्ड फीदर्स का मतलब होता है शांत करना। ओके दोस्तों, जैसा कि यहाँ पर आपको दिया गया है, आपको शांत करना दे रखा है, तो मैं आपको समझाता हूँ। To make somebody feel less angry और ऑफेंड, कोई अगर यहाँ पर गुस्से में है, कोई ऑफेंड में है, कंडीशन में, ऐसी कैटेगरी में है, तो उसका गुस्से को शांत करना। ओके, तो यहाँ पर आप लोग का आंसर आ जाएगा make people feel less offended. Okay, तो अगर आप लोग का आंसर ऑप्शन बी आ रहा है तो बिल्कुल सही हो जाएगा। जैसे कि कोई भी चीज़ है, ये आप लोग का डॉग हो गया, तो दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, जब डॉग गुस्से में आप लोग ने पुचकारते हैं उसको यहाँ पर प्यार से उसको जो सहलाने लगते हैं, तो वही चीज़ है ना, स्मूथ रफल्ड फेदर्स। आप देखिए हमारा अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है, एज्यूम एयर्स। एज्यूम एयर का मतलब होता है दिखावा करना, बड़कपन दिखाना, समझ रहे हैं दोस्तों। तो प्रिटेंड सुपीरियरिटी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एज्यूम एयर का मतलब होता है प्रिटेंडेड सुपीरियरिटी, ठीक है। चलिए चलिए फिलहाल ये तो आपको समझ में आए हुए हैं, बहाना बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखिए क्या दिया गया, प्ले ट्रुएंट। दोस्तों प्ले ट्रुएंट का मतलब दोस्तों क्या हो जाता है, और टू स्टे, ठहरना, away from school without permission, मतलब बिना परमिशन के जो यहाँ पर ठहरना या छुट्टी लेना, छुट्टी पर रहना, तो ये होता है प्ले ट्रुएंट। तो अगर आप लोग answer stay from stay away from duty, तो ये आप लोग का परफेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो अगर आप लोग का answer stay away from duty आ रहा है, मतलब ड्यूटी से जो बिना किसी पहले से परमिशन दिए बिना घर पर बैठ जाना, ये क्या है, प्ले ट्रुएंट हो जाएगा। ओके ना। चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं हम लोग आगे सफर में। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। देखिए आपके एग्जाम में जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी आएंगे। पहला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया, one who studies the working of human mind. तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या दिया गया, एक ऐसा जो अध्ययन करता है यहाँ पर ह्यूमन माइंड की वर्किंग का, तो उसको क्या बोलते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अठासी, और सभी लोग बताएंगे इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो ऐसे व्यक्ति को क्या बोलते हैं जो यहाँ पर मानव के जो माइंड होता है उसको पढ़ता है, उसका कार्य करता है उस पर, उसको बोलते हैं मनोविज्ञानी, मन शास्त्र को जानने वाला, मनोचिकित्सक, साइकोलॉजिस्ट इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा। और कई बार आपके एग्जाम में साइकोलॉजिस्ट की स्पेलिंग भी आ जाती है, साइको, तो P S Y C H O ये होता है psychologist, L O G I S T, psychologist इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन आपको दिया गया place given to soldiers to live in, एक ऐसा स्थान जो सोल्जर्स को रहने के लिए दिया जाता है उसको क्या बोलते हैं, बैरक्स, ट्रेंच, गैरेज या फिर क्वेरे। तो बिल्कुल हमारे यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा सैनिकों का जो ठिकाना उसको क्या बोलेंगे, नवासी क्वेश्चन का परफेक्ट आंसर हो जाएगा बैरक्स। तो अगर आप लोगों का आंसर बैरक्स आ रहा है तो बिल्कुल परफेक्ट है। फिलहाल बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर, a person of South African Dutch descents. तो यहाँ से आपका दोस्तों राइट आंसर क्या होगा नाइंटी क्वेश्चन का, बताइए। कहने का मतलब ये साउथ अफ्रीका के जो निवासी होते हैं, मतलब दक्षिण अफ्रीका डच मूल का जो निवासी उसको क्या बोलते हैं, तो दक्षिण अफ्रीका के निवासी को बोलते हैं हॉलैंड निवासी यानी कि बोर। तो बी ओ ई आर इसको इंग्लिश में बोलते हैं हॉलैंड निवासी या फिर डच वंशीय। डच वंशीय को दोस्तों क्या बोलते हैं, बोर बोलते हैं, B O E R. Okay दोस्तों, जैसे कि रेड इंडियन जो आप लोग के मूल निवासी होते हैं वहाँ के, ओके, वैसे ही दोस्तों यहाँ पर साउथ अफ्रीकन के निवासी को क्या बोलेंगे, बोर बोलेंगे। फिलहाल बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट आपको दिया गया है। अब आप लोगों को जो बोल्ड पार्ट दे रखे हैं सेंटेंस इंप्रूवमेंट वाले क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आते हैं। आपको दिया गया she took the cycle which he bought yesterday. तो चलिए फिलहाल आप लोग बताएगा हमारे यहाँ से सही जवाब क्या होगा इक्यानवे क्वेश्चन का। आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, ध्यान से पढ़िएगा उसके बाद बताएगा। देखिए कभी भी पास्ट की दो अगर घटनाएं होंगी तो इनमें से जो पहले घटना होती है उसको पास्ट परफेक्ट में लिखते हैं। सी टूक the cycle, उसने साइकिल देखी, विच he bought yesterday, जो बिक चुकी है। तो दोस्तों उसने एक साइकिल देखी जो बिक चुकी है। यहाँ पर दोस्तों क्या लगेगा, ये जो सेंटेंस हमारा आ जाएगा, अगर ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट में है तो ये हमारा सेंटेंस किसमें बनेगा, पास्ट परफेक्ट में बन जाएगा। और पास्ट परफेक्ट की पहचान होती है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद आपका लगता है हैड, फिर आती है वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये होता है स्ट्रक्चर, you know सभी लोग जानते होंगे। तो इक्यानवे क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर जो होगा ये होगा that he had bought yesterday. He bought होगा नहीं, यहाँ पर हैज आएगा नहीं, क्योंकि पास्ट में क्या होता है हैड लगता है। तो बस देखते ही आपका आंसर आ जाएगा। She took the cycle that he had bought yesterday, जो बिक चुकी है उसने वो साइकिल देखी थी। इसके बाद हमारा देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया, very important, I must say to a feeling of uneasiness. देखिए से का मतलब होता है कहना, बट कॉन्फेस का मतलब होता है स्वीकार करना। To admit that you have done something wrong या फिर इलीगल, हो गया ना दोस्तों। कोई चीज़ गलत है, कोई चीज़ इलीगल है दोस्तों, तो उस चीज़ को करना, उस चीज़ के लिए स्वीकृत स्वीकृति देना, उसको क्या बोलेंगे, से थोड़े ना बोलेंगे, उसके लिए बोलेंगे कन्फेस करना, ओके ना दोस्तों। तो इसलिए हमारा जो राइट आंसर होगा I must confess to a feeling of uneasiness, you know. चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर आगे, ये आप सभी के सामने। A police booked a case against the taxi driver for wrong parking. तो पुलिस ने दोस्तों क्या किया, रॉन्ग पार्किंग के लिए टैक्सी ड्राइवर के अगेंस्ट केस को क्या किया, बुक किया, रिस्ट्रिक्ट किया, रोड किया, फिर फाइल्ड किया। तो केस को दायर किया जाता है, केस जो होता है उसको दायर करना, और दायर करना को इंग्लिश में बोलते हैं फाइल किया। केस को हमेशा जो है फाइल किया जाता है। तो केस के साथ कभी भी अगर कोई भी वर्ब आएगी मेन वर्ब, तो बुक नहीं होती है यहाँ पर कोई। दोस्तों फिल्म का टॉकीज थोड़ी ना है यहाँ पर कि हम लोग टिकट बुक कर रहे हैं, नहीं, ये है दोस्तों केस जो है उसके उस पर दायर किया गया है, तो फाइल्ड हो जाएगा। To present something so that if can be officially recorded and dealt with, तो हमारा यहाँ से हो जाएगा फाइल। जबकि बुक कैसी कंडीशन में आता है, to write down is an official book the name of a player who has broken the rules of the games, then तो बुक होगा, बट यहाँ पर क्या आ जाएगा, फाइल आ जाएगा। ओके, हमारा अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है, वन ऑफ the students. देखिए एक बात मैं आपको बता रहा हूं, इसको नोट कर लीजिएगा, वन ऑफ the जो स्टूडेंट्स है, ये सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, इस बात को ध्यान रखिएगा। वन ऑफ the के बाद हमारा जो सब ना सब्जेक्ट जो हमारा होता है वन ऑफ the के साथ में, ये हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट माना जाता है। अब कुछ लोग कहेंगे यहाँ पर एस लगा प्लूरल होगा, बट हमारा वन भी तो लगा उसके आगे। तो सब्जेक्ट अगर हमारा दोस्तों यहाँ पर दे रखा है सिंगुलर होगा, तो इसके अकॉर्डिंग जो हमारी वर्ब आएगी वो कैसी आ जाएगी, वो भी हमारी कैसी होगी, सिंगुलर हो जाएगी। तो ओरिजिनेट्स तो होगा नहीं, ओरिजिन आपका नहीं हो सकता, बिलोंग्स नहीं हो सकता, आपका कम्स हो जाएगा, कम्स फ्रॉम ले, ओके ना, कहाँ से आए वो, ले से आए।
तो अगर आप लोग का यहाँ पर कम्स आ रहा है तो सिंगुलर वर्ब हमारी जो हो जाएगी कम्स हो जाएगी, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और ये है हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद हम रिवीजन करेंगे। तो बिल्कुल जाने से पहले इस क्वेश्चन का जवाब देकर जाएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, देखिए दोस्तों ये वीडियो उन लोगों को ज़्यादा समझ में आएगी जिनको कुछ भी नहीं आता और जो कुछ सीखना चाहते हैं, जिन लोगों ने सोच ही रखा है कि मुझे इंग्लिश कैसे भी करके सीखनी है और इस बार एसएससी चाहे वो सीजीएल हो चाहे वो सीएचएसएल हो, इंग्लिश में बिल्कुल किसी भी क्वेश्चन से चूकना नहीं है। तो ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए। तो आपको देखिए scarcely had he left the place when his friend came. तो मैंने आपको पहले से बता रखा था आपका पचानवे क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। स्कार्सली का आप लोग का वर्ब भी आ रही है, फिर आपका सब्जेक्ट भी आ रहा है और पूरा सेंटेंस हमारा सही फॉर्मेट में लगा हुआ है, तो नो इंप्रूवमेंट इसका सही जवाब हो जाएगा। तो कैसे लगे वीडियो, अगर आपको अच्छी लगी हो तो बिल्कुल, और हाँ जो लोग बिल्कुल बाद में देख अभी जुड़े हैं इस क्लास से, जिनको मालूम नहीं किस तरीके से पढ़ाई होती है तो देखिए, और जो लोग इस क्लास को देख सकते हैं देख चुके हैं उनका रिवीजन हो जाएगा। पहला क्वेश्चन आपको क्या करना था, इसमें आप लोग को जो मीनिंग बताना था। तो कॉपियस का मतलब दोस्तों क्या हो जाएगा, प्लेंटीफुल हो जाएगा, संगत होना। ओके, इसके बाद देखिए हमारा आगे अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया, आप लोगों को इसमें अपोजिट बताना था, एक्सट्रेनियस। तो यहां पर आप लोगों को क्या बताना था, अपोजिट मीनिंग बताना था। और एक्सट्रेनियस का मतलब मैंने आप लोगों को बताया था असंगत होना, तो इसका हो जाएगा रेलेवेंट, मतलब होता है संगत होना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखिए क्या दिया गया है, डिस्क्रिपेंसी, डिस्क्रिपेंसी। ओके दोस्तों हमारे डिस्क्रिपेंसी मैंने इसके लिए बताया D I S discre P A N C Y. तो अगर आप लोग का आंसर यहाँ से आ रहा है ऑप्शन सी, तो बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखिए क्या करना था यहाँ पर, सेंटेंस इंप्रूवमेंट। तो दोस्तों अगर आप लोग की तुलना दो लोगों के बीच में की जाएगी तो वहां पर आपकी डिग्री कौन सी आती है, कंपैरेटिव आ जाएगी। तो लार्जेस्ट ना के दोस्तों क्या हो जाएगा, लार्जर सर्कुलेशन ऑफ एनी के बाद आ जाएगा other English dailies. Next question देखिए आप, पीरियड ऑफ सिक्स ईयर्स, ये सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है क्योंकि पीरियड सब्जेक्ट कैसा सिंगुलर है, सिंगुलर के अकॉर्डिंग यहाँ पर वर्ब भी कैसी आ जाएगी, सिंगुलर आ जाएगी। तो हैव ना के हमारा क्या हो जाएगा, हैज हो जाएगा। For several years now my newspaper agent has been spelling my name is correctly. तो इक्यासी क्वेश्चन का हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा, नो इंप्रूवमेंट, क्योंकि सेंटेंस बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन आपको दिया गया दोस्तों वन ऑफ the reasons. अगर रीजन होता है दोस्तों, रीजन के बारे में बताते हैं तो वहां पर because का यूज करते हैं रीजन के लिए। हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर मस्ट के बाद हमेशा क्या आता है, मस्ट के बाद हमेशा हैव आ जाएगा। अगर कुछ आएगा भी हैज आएगा नहीं कभी भी, ना हैविंग आएगा ना हैज आएगा, तो केवल आपका बी वाला आ जाएगा। तो देखिए बिल्कुल मैं word by word concept clear करने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखते ही क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, जिस तरीके से मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ सिखाने की, ये चीज़ समझ गए आप लोग तो इंग्लिश का दोस्तों कोई भी ऐसी चीज़ नहीं रहेगी जो आपको समझ, इंग्लिश समझ में आए ना आए, लेकिन हाँ क्वेश्चन समझ में आने लगेंगे, क्वेश्चन के सोल्यूशन आप लोगों से होने लगेंगे। बढ़ते हैं आगे।
The bank the bank decided to, अब टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है, लेट होगा नहीं दोस्तों, बोरो उधार देना होगा नहीं, ना लीज हो जाएगा, तो हमारा हो जाएगा लैंड, ओके ना, उधार देना। अब आगे देखिए, स्मूथ रफल्स फेदर्स, मतलब दोस्तों किसी को यहाँ पर जो है ना उस किसी के पंखों से सहलाना, समझ सकते हैं ना, स्मूथली एकदम बिल्कुल शांत करना, उसके गुस्से को शांत करना, तो यहाँ पर परफेक्ट है make people feel less offended. Okay, अगला क्वेश्चन आपको क्या देगा, एज्यूम एयर्स, दिखावा करना, प्रिटेंड, सुपरियोरिटी, ऐसा दिखावा करना, बहुत बड़े हैं बहुत महान हैं आप लोग। हमारा अगला क्वेश्चन आपको देगा प्ले ट्रुएंट। प्ले ट्रुएंट का मतलब होता है बिना बताए छुट्टी मार लेना, बंक, जिसे बंक नहीं बोलते, बंक करना कॉलेज में, वही चीज़ है दोस्तों यहाँ पर। तो stay away from duty. Okay, one word substitution में किस तरीके से क्वेश्चन है, one who study that workings of the human mind, जो ह्यूमन माइंड का जो है वर्किंग पर जो अध्ययन करता है उसको बोलते हैं साइकोलॉजिस्ट, और सोल्जर्स के रहने का जो स्थान उसको बोलते हैं बैरक्स। और आपको बताते हैं, बिल्कुल आपका रिवीजन हो जाएगा। मैं इसलिए हर बार वीडियो के लास्ट में पूरा दो मिनट रिवीजन करवाता हूं ताकि बाद में भी आपको पढ़ने की जरूरत ही ना पड़े, एक ही बार वीडियो को देखें और सब कुछ आपको याद हो जाए। A person of South Africa Dutch descents, जो दोस्तों साउथ अफ्रीका में रहने वाले निवासी को क्या बोलते हैं, बोर बोलते हैं, B O E R, Holland निवासी। ओके, अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है दोस्तों, अगर दो सेंटेंस आप लोग के पास्ट में, दो घटनाएं अगर पास्ट में हो रही होंगी तो जो पहले घटना होती है वो हमारी पास्ट परफेक्ट में बनती है और सेकंड वाली पास्ट इंडेफिनिट में। तो ये तो मेरा इंडेफिनिट दे रखा है, हमारे यहाँ पर परफेक्ट आ जाएगा और परफेक्ट मेरा क्या लगता है, हैड लगता है। तो देखिए हमारे यहाँ पर इसमें हैड है नहीं, इसमें है नहीं, इसमें है नहीं, तो केवल बी वाला बचा, तो बस देखते ही आपका आंसर बी आ जाएगा। और मस्ट से दे रखा है, I must say to a feeling of uneasiness, तो दोस्तों यहाँ पर कन्फेस की बात हो रही है यहाँ पर, ना कि से की कुछ बात कह नहीं रहे दोस्तों। यहाँ पर कन्फेस हो जाएगा to admit that you have done something wrong और इलीगल। अगर कोई चीज़ गलत है, कोई चीज़ अगर इलीगल है, ओके ना, उसके लिए अगर करते हैं दोस्तों, तो ऐसी चीज़ में स्वीकृति करने मतलब क्या होता है, कन्फेस करना, कि कुछ कन्फेस हो हो सके तो कर दीजिए। तो यहाँ पर कहना थोड़ी ना होगा, कन्फेस कर रहे हैं हम लोग ऐसी कंडीशन में। बुक, अगर दोस्तों केस होगा ना तो केस हमेशा दोस्तों फाइल किया जाता है, दायर किया जाता है, बुक नहीं किया जाता। ओके, अगला क्वेश्चन आपको देखिए, वन ऑफ our students, ये हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हमारा जो है सब्जेक्ट सिंगुलर आ जाएगा, तो कम ना आके क्या आ जाएगा, कम्स आ जाएगा। और ये है हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, scarcely had he left the place when his friends came. तो ये सेंटेंस का जो अरेंजमेंट है बिल्कुल सही है, कहीं पर भी कोई भी एरर नहीं है, तो आप लोग का यहाँ पर आंसर जाएगा नो इंप्रूवमेंट। तो दोस्तों अगर आपको हमारी आज की क्लास हेल्पफुल लगी हो तो बिल्कुल इस क्लास को, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट प्रीवियस पेपर के साथ। बने रहिए आप लोग अपने channel B S A tricky classes में। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।